दोस्तों यूरूप चैनल को मोनेडाइज कर लिया, गूगल एडसेंस भी बना लिया, लेकिन अगर आप अपने गूगल एडसेंस का जीमेल और पासवर्ड भूल जाते हैं, तो आपकी सारी मेहनत खराब हो सकती है, दोस्तों आज मैं कुछ ऐसी ही प्रॉलम आपके सामने ले गए जिसकी वज़े से एडसेंस में एड्रेस वर्फिकेशन नहीं कर पाएं, और इनके चैनल पर मोनिटाइजेसन इस टेप टू में इरर आ गया, और वहाँ पर एड्रेस वर्फिकेशन के लिए बोला जा रहा है, अब यहाँ पर दोस्तों ये परिशान होगे, और इन्हो अब जाएए कि अब टैक्नो गुरुदेओं को इंस्टाग्राम पर फालो कीजेए, इंस्टाग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, और हाँ दोस्तों रियल टैक्नो गुरुदेओं को फालो कीजेगा, क्योंकि बहुत सारे स्कैमर फेक टैक्नो नमबर भी दिख रहा होगा, वहाँ पर भी आप contact कर सकते हैं, लेकिन Instagram पर follow करने के बाद, तो दोस्तों, आज मैं आपको इनकी problem solve करकर दिखाने वालों, चैनल के साथ एक Google AdSense एकाउंट कैसे लिंक करेंगे, वो सारी चीजी आपको पता चल जाएंगी, नमस्कार दोस्तों, म पहली बार चैनल पर आएंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करके, घटा दबा कर, आल को उप्शन स्लेट कर लिजिएगा, ताकि आपको ऐसे ही important वीडियो की notification मिलती रहें, तो चलिए, सुरू करते हैं, तो दोस्तों, यह जो चैनल आप देख रहें, यहाँ पर step 1 और step 3 डन हो चुका है, लेकिन दोस्तों, step 2 में error आ गया और यहाँ पर fix in adsense change association का option दे रहा है, अगर हम यहाँ पर दोस्तों, fix in adsense को उपर click करते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, चैनल के gmail से कोई भी adsense account नहीं है, तो दोस्तों, यहाँ पर हम इनका जो है, एक google adsense account चैनल के स इसलिए कर रहा हूँ, क्योंकि google adsense account में identity verification complete कर लिया था इन्होंने, और अगर हम उसी name से, उसी detail से फिर adsense account बनाएंगे, तो वो disapprove हो जाएगा, जिसकी वज़े से हमारा adsense account जो है, काम नहीं करेगा, तो यहाँ पर हम किसी दूसरे वेक्ति के name से, एक google adsense account channel के साथ link करेंग तो दोस्तों यहाँ पर fix in adsense पर click करने पर हमको कोई भी adsense account नहीं मिला, तो हम यहाँ पर change association को पर click करेंगे, उसके बाद verify it's you, हम यहाँ पर proceed कर देंगे, proceed करने के बाद दोस्तों हमारे phone पर two step verification code जाएगा, वो code हमको यहाँ पर click कर देना है, तो दोस्तों code click करने के बाद ह हमारे सामने step two you will be redirected to adsense to complete this step का option आजागा और यहाँ पर हम click करेंगे, अब दोस्तों यहाँ पर हम बीच वाले option को select करेंगे, no I don't have an existing account और इसके बाद दोस्तों continue के उपर click करने के बाद हमारे सामने choose an account का option आगा, दोस्तों यहाँ पर आप अपनी channel के gmail से भी google adsense account बना सक channel इसाथ link होगा, तो हम यहाँ पर use another account के उपर click करेंगे, यहाँ पर create account के उपर click करकर for myself के उपर click कर देंगे, अब यहाँ पर दोस्तों first name, last name, जिसके name से आपको google adsense account चाहिए, उसका first name, last name डालकर next पर click करना है, उसके बाद दोस्तों basic information में month, day, year और gender select करकर next पर click कर देना है, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर use your existing email के option में, आपको यहाँ पर get a gmail address instead के उपर click करना है, और जिस भी username से आप gmail account बनाना चाहते हैं, उसके लिए दोस्तों यहाँ पर create your own gmail address के उपर click करकर, आपको अपनी gmail account के username यहाँ पर बना लेना है, तो चलिए हम यहाँ यहाँ recovery email को हम यहाँ पर skip कर देंगे, और यहाँ पर phone number में दोस्तों हम एक mobile number डालेंगे, और next पर click करेंगे, इस mobile number दोस्तों OTP भेजने के लिए हमें send button पर click करना है, और हमारे phone number पर 6 अंको का code आ जाएगा, वो code यहाँ पर डालकर verify कर लेना है, दोस्तों यहाँ पर OTP डालकर verify प पर click कर देना है, आपको उसके बाद दोस्तों यहाँ पर get more from your number इसको skip कर देना है, इसकीप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका review your account information का page आएगा, इसको next कर देना है, next करने के बाद दोस्तों यहाँ पर privacy and terms आएगा, आपको नीचे आना है, I agree पर click कर देना है, इतना क करने के बाद दोस्तों आपके सामने Google AdSense का sign up पे जा जाएगा और यहां पर दोस्तों आपको कुछ इस तरीके से page दिखाए देगा Let's get you started और आपको यहां पर setup account के उपर click करने से पहले आपको यहां पर click करना है और अपनी country select करना है और setup account के उपर click कर देना है इस तरीके से दोस्तों आपका page आगे बढ़ जाएगा और यहां पर customer information का आपके सामने page open हो जाएगा दोस्तों यहां पर आप अपना account individual रखेगा और यहां पर name and address जो आप फिल के रहेंगे वो आ जाएगा address में आपको अपना current address डाल कर submit कर देना है मतलब की address वही डालना है जहां पर आप रहते हैं और आपका पीन आपको मिल सके ठीक है तो चलिए हमें आप पर address डाल देते हैं कि समिट करनी के बाद दोस्तों यहां पर आपके सामने we are reviewing your information और इस तरीके से आने के बाद यह आपको redirect कर देगा आपके चैनल के पेज़ पर जहां से आपने adsense account change करना सुरू किया था अब दोस्तों यहां पर आपका step to in progress में चला जाएगा और google adsense account हमारा review में चला जाएगा आपको google adsense account में कोई भी छेडशा नहीं करनी है तो दोस्तों यहां पर बस आपको wait करना है और यह comes comes 24 से 48 घंटा में done हो जाता है या maximum इसमें 1 या 2 week का समय लग सकता है तो चली हम यह आप पर wait कर लेते हैं अगर यह channel जल्द ही monetize हो गया तो मैं आपको screenshot लगा दूँगा वरना यह तो monetize होना ही है अगर आपको ऐसी कोई problem आ रही है तो आप अपनी problem solve कर सकते हैं इस वीडियो के लप से अगर आप से problem solve नहीं हो रही तो आप techno गुर को follow कीजिए और किसी को बीना वीडियो कॉल किये आपको ID और password नहीं देना है पहचान कर ही देना है अगर आप मुझे दे रहे हैं तो मुझे वीडियो कॉल करके ID और password देजिए मैं आपकी problem solve करके आपको दूँगा तो उमीद दोस्तों वीडियो जानकारी आपको अच्छी मातरा